मिलेगा तभी तो ब्लड बाहर जाएगा ना, ठीक है। इसीलिए इस पेशेंट के अंदर क्या होगा, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज, नाम से पता चल रहा है, जो आपके वेंट्रिकुलर है वो क्या कर गए हैं, रिलैक्स कर गए हैं, ठीक है। जब आपके वेंट्रिकुलर रिलैक्स कर जाएंगे, आपका अयोटिक और पल्मोनरी वाल्व दोनों क्लोज हो जाएंगे। अब जब यहाँ पे बच्चों दोनों वाल्व क्लोज होंगे तो इसकी वजह से एस टू heart साउंड सुनेंगे, ठीक है। अब अरिहा पता चल गया आपको S heart, S two heart sound क्यों सुन रहे हैं, क्योंकि प्रेशर डिक्रीज कर रहा है। प्रेशर डिक्रीज करने की वजह से जो हमारे वेल्व थे वो दोनों बंद हो गए, ठीक है। पहले वो खुलेंगे उसके बाद बंद होंगे, फिर heart साउंड प्रोड्यूस होगी। आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज में अभी तक वो ओपन हुआ ही नहीं थे अयोटिक और पल्मोनरी, नहीं, अयोटिक और पल्मोनरी में थोड़ा सा इसमें गैप होता है, एक साथ दोनों नहीं बंद होते। जो अयोटा होता है हमारे पास वो क्या करता है, थोड़ा जल्दी बंद हो जाता है, पल्मोनरी थोड़ा डिले से होता है, ठीक है। आगे जाके, ठीक है, हम ये हम स्प्लिटिंग में डिस्कस करते हैं, ये स्प्लिटिंग का टॉपिक है, heart स्प्लिटिंग, इसके बाद वही टॉपिक है हमारा, हम उसमें डिस्कस करेंगे, उसमें बताऊंगा जी जी ठीक है जी ठीक है, अयोटा पहले होता है उसके बाद पल्मोनरी होता है, ठीक है, समझ आ गई। वो भी बताऊंगा कि पल्मोनरी क्यों पहले बंद हो रहा, उसकी रीजन भी बताऊंगा। अभी बस हम जो अभी जो खिचड़ी आगे पकी है सिर्फ उसी को खाएं, ठीक है। आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज में क्या हो रहा था कि मैंने आपको बताया इसके अंदर क्या होंगे, हमारे वेंट्रिकुलर रिलैक्स कर जाएंगे। जब वेंट्रिकुलर रिलैक्स करेंगे तो अयोटा और पल्मोनरी वाल्व दोनों बंद होंगे। जब अयोटा और पल्मोनरी वाल्व दोनों बंद होंगे तो इसकी वजह से कौन सी heart साउंड सुनेंगे हम, एस टू heart साउंड सुनेंगे, ठीक है। समझ आ गई यहाँ तक? आगे कंटिन्यू करें, जल्दी जल्दी बताएं, आगे कंटिन्यू करें, ठीक है जी ठीक है। इसके बाद हम जो ये सुनेंगे ना heart साउंड, ये फेज, वो होगी हमारे पास रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग, ठीक है, नाम से पता चल रहा है, ठीक है, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग, ठीक है। इसके अंदर पता क्या होगा, देखें जब आपका बच्चों सारा ब्लड वेंट्रिकुलर से निकल के अयोटा में चला गया, हमारे जो वेंट्रिकल थे बच्चों वो तो खाली हो गए, तो इस केस में हमारे माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हो जाएंगे, ठीक है। जब माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हो जाएंगे तो जो ब्लड होगा वो एट्रिया से जल्दी से जल्दी दोबारा वेंट्रिकल के अंदर जाएगा। जब दोबारा वेंट्रिकुलर के अंदर जाएगा तो फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी heart की दोबारा, ठीक है। किसके अंदर, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग, बच्चों नाम से ही पता चल रहा है। इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो क्या है जी, माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व आपके क्या हो रहे हैं, ओपन हो रहे हैं, ठीक है। जब माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व हमारे ओपन होंगे तो इसमें क्या होगा हमारा, इसके अंदर क्या होगा, हमारा ब्लड फौरन से रश करके किधर चला जाएगा, हमारे वेंट्रिकुलर में चला जाएगा, एट्रिया से वेंट्रिकुलर। और इसके अंदर हम कौन सी heart साउंड सुनते हैं बच्चों? एस थ्री heart साउंड सुनते होते हैं। शुरू में मैंने आपको बताया था कि क्या होगा कि जब एट्रिया से ब्लड रश करके वेंट्रिकुलर के अंदर चला जाए फिलिंग की, फिलिंग में, तो उसके अंदर हम कौन सा heart साउंड सुनते हैं? एस थ्री heart साउंड सुनते होते हैं। तो इसके अंदर क्या होगा, हम एस थ्री heart साउंड सुनेंगे। एट्रियल सिस्टोल वाले पेशेंट के अंदर हम एस फोर heart साउंड सुन, सुन रहे थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर क्या हो रही थी, कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा हो रही थी। मैंने आपको शुरू में वो एस थ्री बताई थी, वो एस फोर थी एट्रियल सिस्टोल वाले पेशेंट के अंदर। उसकी रीजन क्या है, वो सिस्टोल है तो कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा हो रही है, और कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जब एट्रिया आपका ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसकी, उसके अंदर हम क्या सुनेंगे, एट्रियो वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन की ज्यादा की वजह से एस फोर है heart साउंड सुनेंगे उसके अंदर, ठीक है। इसके अंदर रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग वाले पेशेंट के अंदर हम क्या सुनेंगे, एस थ्री heart साउंड सुनेंगे। क्यों सुनेंगे इसके अंदर? इसके अंदर हम heart साउंड इसीलिए सुनेंगे एस थ्री क्योंकि आपके माइट्रल वाल्व ओपन होंगे। इसमें सब में दो दो तीन तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सिर्फ उस पर आप फोकस रखें कि माइट्रल वाल्व जब हमारे ओपन होंगे तो ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकुलर के अंदर ज्यादा से ज्यादा नहीं जाएगा। जब ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकुलर के अंदर ज्यादा से ज्यादा जाएगा तो इसके अंदर हम थर्ड heart साउंड नहीं सुन सकते। जल्दी जल्दी बताएं, सो तो नहीं गए सारे? थोड़ा सा ना कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है लेकिन इजी है, जरा समझ के इसको पढ़े। हाँ जी हाँ जी, बाकियों को समझ आ रही है? बाकियों को बच्चों समझ आ रही है यहाँ पे? ठीक है जी। रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग के अंदर मैंने आपको क्या बताया कि इसके अंदर क्या होगा, ब्लड ज्यादा से ज्यादा आपके किधर जाएगा, वेंट्रिकुलर के अंदर जाएगा, ठीक है। अब लास्ट इसकी फेज रिड्यूस्ड वेंट्रिकुलर फिलिंग। अब देखिए रिड्यूस्ड वें-, अगर इसमें से क्वेश्चन पूछते हैं, जो हमारे पास रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग है इसमें से पूछते हैं, वो पूछता है what is the longest phase of cardiac cycle, तो आपने बताना है रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आता है इसमें कि रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग आपकी क्या है, लॉन्गेस्ट फेज है। अब इसने बताना है रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग के अंदर पता क्या होगा, देखें ये एक क्या है मेरे पास heart, ठीक है, ये है लेफ्ट एट्रियम, मैं सिर्फ एक साइड बना रहा हूँ। अब जब हमारा 120 कंप्लीट हो गया एमएल, ठीक है, अब भी हमारे पास क्या हुआ, या मैंने 120 था, फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे दोबारा दिखाता हूँ, ये देखें जी, यहाँ पे हमें, हमें चाहिए था 120, यहाँ पे अभी क्या हमारे पास क्या है, 100 तक आया, 100। यहाँ पे जब मैंने आपको बोला था कि 80% जाता ना आपके वेंट्रिकुलर के अंदर, लेफ्ट इसके अंदर वेंट्रिकुलर के अंदर, ठीक है, जब हमारे पास लेफ्ट वेंट्रिकुलर के अंदर 80% जाता तो बाकी जो 20 है वो कॉन्ट्रैक्शन के साथ जाता है, ठीक है। जब 80% बच्चों इसके अंदर आ जाता ना ब्लड, ठीक है, तो वो क्या कर देता है, अपनी रिड्यूस कर देता है फिलिंग, फिर स्लो स्लो फिलिंग करता है अपनी, ठीक है, क्या करता है, स्लो स्लो फिलिंग करता है ताकि heart के अंदर क्या करे, ब्लड जाता रहे, ठीक है। ये फौरन से आपकी सारी फेजेस चल रही होती हैं, ये नहीं कि मतलब इसमें कोई गैप आ रहा हो, मतलब एक मिनट दो मिनट का गैप आ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। फौरन आपका एस वन एस टू आपने सुनी होगी heart साउंड, फौरन फौरन से प्रोड्यूस हो रही होती है, ठीक है, ये नहीं कि गैप आएगा। इसीलिए क्या होगा हमारे पास, ये लॉन्गेस्ट फेज होगा, स्लो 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 आपकी वेंट्रिकुलर किसके अंदर क्या होगी, फिलिंग होगी। Number one important point, slow filling होगी इसके अंदर, ठीक है, ताकि जो हमारा heart है ना वो खाली हो ही ना, उसके अंदर ब्लड चलता ही रहे, इसीलिए क्या होगा इसके अंदर स्लो फिलिंग, फिलिंग होगी heart की। इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना वो ये है कि अब ये डिपेंड करता है कि अगर फॉर एग्जांपल किसी पेशेंट को हाइपरट्रॉफी है, बच्चों बात समझिएगा जरा, अब किसी पेशेंट को हाइपरट्रॉफी है, उसके अंदर क्या होगा, heart की कॉन्ट्रैक्टिलिटी क्या होगी, ज्यादा नहीं होगी, ठीक है। उस पेशेंट के अंदर अगर heart की कॉन्ट्रैक्टिलिटी ज्यादा है तो उसको बच्चों फिलिंग का टाइम कम नहीं मिलेगा, ठीक है, डेफिनेटली उसके अंदर क्या होगा, फिलिंग का टाइम heart को कम मिलेगा। एग्जामिनर ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है कि एक हमारे पास हाइपरट्रॉफी का पेशेंट है, उसके अंदर heart की कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा से ज्यादा ज्यादा हो रही होती है, ठीक है, या हमारे पास टैकीकार्डिया का पेशेंट है, ठीक है, या हमारे पास अरिथमिया का पेशेंट है, इन सब के अंदर पता क्या होती है, heart की कॉन्ट्रैक्टिलिटी काफी ज्यादा होती है। जब heart रेट काफी ज्यादा होगा इस पेशेंट के अंदर तो बच्चों उसको फिलिंग का टाइम भी तो उतना ही कम मिलेगा ना, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होगा, हमारी फिलिंग इस पेशेंट के अंदर कम होगी, रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग होगी इस पेशेंट के अंदर भी। समझ आ गई ये वाला पॉइंट, क्या दोबारा रिपीट कर दूं यहाँ पे? जी जी, इसके अंदर स्ट्रोक वॉल्यूम भी कम होगा, इजेक्शन फ्रैक्शन भी कम होगी हमारी, और क्या होगा, रिपीट कर दें जी, रिपीट कर, अच्छा जी मैं रिपीट कर देता हूँ। रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग के अंदर पता क्या होगा, देखें अब इसके अंदर ये होगा, इस रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग के अंदर कि हमारा स्लो स्लो ब्लड जाएगा किधर, एट्रिया से वेंट्रिकुलर के अंदर जाएगा, ठीक है, जो लास्ट ट्वेंटी परसेंट रह जाता है उसकी रीजन पता क्यों होती, क्या होती है कि जो हमारा heart है ना वो एम्प्टी ना हो ब्लड से, उसको ब्लड मिलता ही रहे, ठीक है, स्लो स्लो जाएगा। अब ये भी कंडीशन क्या करती है, वेरी करती होती है कि किस, अगर किसी पेशेंट को कोई डिजीज तो नहीं है, फॉर एग्जांपल किसी पेशेंट को क्या है, टैकीकार्डिया है। अब जब किसी पेशेंट को टैकीकार्डिया है, उसके अंदर heart रिलैक्स कर ही नहीं रहा, बहुत ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है या एरिथमिया है, ठीक है, तो इस पेशेंट के अंदर क्या हो जाएगी, फिलिंग कम हो जाएगी। क्यों? अब देखें हमा-, हमारे पास कितना, मैंने आपको बताया था कि ये देखिए मैं आप दोबारा बता देता हूँ यहाँ पे कि 120 आए तो क्या होता है, ओपन होता है, ठीक है। हमारे पास अभी यहाँ पे 20% अभी ब्लड आया हमारे पास, ठीक है, सिर्फ 20% ब्लड आया, तो वो क्या करेगा, heart की कॉन्ट्रैक्टिलिटी इतनी ज्यादा है कि अभी वो 20 आया, वो 20 को ही उड़ा के बाहर मारेगा, एओर्टा में फेंक देगा जल्दी से, क्योंकि heart की कॉन्ट्रैक्शन बहुत ज्यादा है, वो फिलिंग का टाइम ही नहीं दे रही इसको कि heart फिल हो जाए। 20% आया, उसने 20 का 20 बाहर फेंक दिया, फौरन से बाहर फेंक दिया, ठीक है। इसीलिए क्या होगा, रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग वेरी करती है किसी डिजीज के एसोसिएशन के साथ। फॉर एग्जांपल उसको टैकीकार्डिया है, फॉर एग्जांपल उसको क्या है, अरिथमिया है, फॉर एग्जांपल उसको क्या है, हमारा हाइपरट्रॉफी क्या है heart की, तो उसके अंदर क्या होगी, जो हमारी रिड्यूस वेंट्रिकुलर फिलिंग है वो क्या करेगी, वेरी करेगी, ठीक है, डिपेंड करेगी उसकी कंडीशन देख के। अब ये वाला पॉइंट समझ में आ गया हफ्सा, आपको भी आ गया, साथ आ गया आपको ये वाला पॉइंट समझ, क्यों वेरी करेगी उस पेशेंट के अंदर? हाँ जी हाँ जी, जल्दी जल्दी बताएं। ठीक है जी, ओके, बाकियों को सारी यहाँ पे समझ आ गई, कोई किसी का पॉइंट रह तो नहीं गया? जल्दी जल्दी बताएं। ये सारा आपका कार्डियक साइकिल था। अब मुझे जल्दी जल्दी बताएं, सबसे पहले हम कौन सी फेज सुनेंगे, सबसे पहले कौन सी फेज होगी, जल्दी बताएं। इसके अंदर कार्डियक साइकिल में सबसे पहले कौन सी फेज होगी? मैं आपसे इससे क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर आपको समझ में आ गया तो। सबसे पहले कौन सी फेज होगी? आयोटिक एट्रियल सिस्टोल, ठीक है जी। एट्रियल सिस्टोल के अंदर हम कौन सी वेव देखते हैं ईसीजी पे, जल्दी जल्दी बताएं कौन सी वेव देखेंगे उसके अंदर? बताता हूँ एक मिनट, जल्दी जल्दी बताएं। उस पेशेंट के अंदर हम क्या देखेंगे? पी वेव देखेंगे और ए वेव देखेंगे। कौन सा heart साउंड सुनेंगे उस पेशेंट के अंदर? S four, S four Khubaib, S four, S, S one. जब भी कैसे एस वन सुनेंगे बच्चे, उसके अंदर तो सिर्फ एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं ना, एस फोर सुनेंगे उसके अंदर। अभी हमारे वेल्व क्लोज नहीं हुए, ठीक है, एस फोर बच्चे, एस फोर, ठीक है। अब मुझे ये बताएं, आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फेज के अंदर हम कौन सी heart साउंड सुनेंगे? ठीक है जी, ठीक है। आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के अंदर कौन सी सुनेंगे? एस वन। क्यों सुनेंगे उसके अंदर एस वन? जल्दी जल्दी बताएं, इसमें से बड़े एमसीक्यूज आते हैं, पांच मिनट ज्यादा भी लग जाएंगे तो कोई मसला नहीं है। ठीक है जी, बोथ क्लोज हो रहे होते हैं, ठीक है। हम इसके अंदर ईसीजी पे कौन सी वेव देखेंगे? क्यूआरएस देखेंगे, वेरी गुड। ये भी एमसीक्यूज आता है, ये याद रखना, रट्टा लगा लेना इसको। इसके अंदर आयोटिक वाल्व ओपन होंगे कि क्लोज होंगे? वेरी गुड वेरी गुड, जल्दी जल्दी बताएं। क्लोज होंगे इसके अंदर, ठीक है। रैपिड वेंट्रिकुलर इजेक्शन जो थर्ड फेज थी इसके अंदर, मुझे ये बताएं इस फेज के अंदर क्या होता है और कौन सी वेव देखेंगे हम? जगुलर वेनस प्रेशर की कौन सी वेव देखेंगे? बताएं बताएं। सी वेव देखेंगे, वेरी गुड। और इसके अंदर हो, हो क्या होता है? आयोटिक वाल्व इसके अंदर ओपन होगा कि क्लोज होगा?
कोई कोई इशू नहीं है अरिहा, कोई इशू नहीं है बच्चे। अभी आप सिर्फ इसके नाम याद रख लें, जब आप ईसीजी पढ़ेंगे ना तो वहां पे ये फेजेस मेंशन नहीं की हुई उन्होंने कि हम अगर क्यूआरएस ये ये बन रहा है, क्यूआरएस वेव बन रही है हमारे पास, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स बन रहा है, तो हम ये किस फेज में सुनेंगे, तो आपको ये आती होगी कि जी हम ये आइसोवॉल्यूमेट्रिक।